जय श्री राम दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ahuja dj setup के बारे में, जो कि एक भाई ने कमेंट किया था। कमेंट आप लोग देख सकते हैं। कहा था भाई ने ब्रांड हमारा आहूजा का होना चाहिए, मतलब यहाँ पे आहूजा का पूरा dj setup होना चाहिए और चार टॉप होने चाहिए, बेस होने चाहिए, दो दो एम्पलीफायर्स होने चाहिए, स्टेबलाइज़र, जनरेटर एंड mixer और crossover, और दोस्तों पांच हमारी पार लाइट, डीजे वाली लाइट। कहा था एक वीडियो बना दो। तो दोस्तों इसीलिए दोस्तों मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर आपका भी कोई क्वेश्चन हो तो दोस्तों आप वीडियो को नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं ahuja dj setup के बारे में। यहाँ पे आपको फुल जानकारी देने वाले हैं, तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। साथ ही आपको यहाँ पे कनेक्शंस भी बताने वाले हैं, कनेक्शंस के साथ साथ प्राइस भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं टॉप की, फिर दोस्तों एक एक करके हम आपको एक एक चीज़ की जानकारी देते रहेंगे। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं टॉप की। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैं टॉप यूज़ करने वाला हूँ वो आहूजा ब्रांड का ही यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों फुल dj setup जो है ये आहूजा ब्रांड के ही ऊपर होने वाला है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आहूजा का पीए स्पीकर सिस्टम यूज़ किया है, जिसका मॉडल नंबर बारह दस देखने को मिल जाता है। जो कि ये जो टॉप है ये काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का आता है आहूजा ब्रांड की तरफ से। अगर इस टॉप के पावर एटीन की बात की जाए तो दोस्तों आपको एक हज़ार वाट इस आर्मिस में देखने को मिल जाता है, जो कि इसमें दोस्तों टॉप के अंदर पाँच पाँच सौ वाट इसके स्पीकर लगे हुए हैं। और दोस्तों पूरा ये हमारा एक हज़ार वाट इसका टॉप है, जो कि एक हज़ार वाट का जो टॉप है वो काफ़ी अच्छा होता है डीजे के लिए भी और लाइव प्रोग्राम के लिए भी। आप इस टॉप को कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं इस टॉप के स्पीकर साइज़ की कि दोस्तों इस टॉप के अंदर कितने इंचज़ का हमारा स्पीकर लगा हुआ है। तो दोस्तों इसमें पंद्रह इंचज़ का एक स्पीकर लगा हुआ है, जो कि पंद्रह इंचज़ का स्पीकर काफ़ी अच्छा बजता है। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस टॉप की फ्रिक्वेंसी रेंज की। तो दोस्तों आपको पैंतीस हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाती है फ्रिक्वेंसी, जो कि इस टॉप की फ्रिक्वेंसी काफ़ी बेस्ट दी गई है, काफ़ी अच्छी आवाज़ मिलने वाली है इस टॉप से। एंड अब बात कर लेते हैं इस टॉप की नॉमिनल एम्पीडेंस की। तो दोस्तों आपको फोर ओम देखने को मिल जाता है इस टॉप का एम्पीडेंस। तो दोस्तों यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस हो गई हैं टॉप की। अब बात कर लेते हैं टॉप के प्राइस की। तो दोस्तों इस टॉप का प्राइस market में आपको अप्रोक्स अड़तालीस हज़ार रुपये तक में एक टॉप मिल जाना चाहिए आहूजा ब्रांड का एक हज़ार वाट्स का। ठीक है दोस्तों, ये दोस्तों टॉप आपको अड़तालीस हज़ार रुपये तक में मिल जाना चाहिए। तो दोस्तों आपको लेने हैं चार टॉप, क्योंकि भाई ने कहा था चार टॉप होने चाहिए। तो दोस्तों चार टॉप आप लोग ले लेना है, जो कि चार टॉपों का प्राइस market में आपको एक लाख बानवे हज़ार रुपये होगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे टॉप हो गए। अब बात कर लेते हैं टॉप के लिए हम Amplifier कौन सी लेने वाले हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे हम टॉप के लिए Amplifier लेने वाले हैं आहूजा ब्रांड की एल एक्स ए पैंतालीस सौ, जो कि डुअल चैनल पावर Amplifier है, काफ़ी बेस्ट क्वालिटी की आती है आहूजा ब्रांड की तरफ से। अगर इस Amplifier के पावर आउटपुट की बात की जाए तो दोस्तों ये हमारा Amplifier टू ओम में बाईस सौ पचास वाट आउटपुट निकाल के देता है प्रत्येक चैनल में, जैसे कि ये हमारा डुअल चैनल का Amplifier है, बाईस सौ पचास टू ओम पे आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों एक जो टॉप है वो हमारा फोर ओम का है, एक हज़ार वाट्स का है। जब दोस्तों हम दो टॉपों को पैरेलल में कनेक्शंस करेंगे तो दोस्तों उसका जो एम्पीडेंस होगा, ओम होगा, वो दोस्तों टू ओम हो जाएगा और जो वाटेज होगा वो दोस्तों दो हज़ार वाटेज होगा दो टॉपों का वाटेज, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा Amplifier टू ओम पे बाईस सौ पचास वाटेज आउटपुट निकाल के देता है। तो ईजिली हम एक चैनल पे अपने दो टॉप चला सकते हैं, दूसरे चैनल पे भी हम अपने दो टॉप चला सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी इस Amplifier पे चारों टॉप चल जाएंगे, क्योंकि भाई ने कहा था दो ही Amplifier लेनी है मुझे। तो दोस्तों आपको एक बेस के लिए भी Amplifier बताने वाला हूँ। ये तो हो गई दोस्तों टॉप के लिए Amplifier. अब बात कर लेते हैं पहले बेस की, फिर आपको बताएंगे कि बेस के लिए हम Amplifier कौन सी लेने वाले हैं। इससे दोस्तों पहले बात कर लेते हैं इस Amplifier की प्राइस की। तो दोस्तों ये Amplifier market में आपको अड़तालीस हज़ार रुपये तक में मिल जानी चाहिए एल एक्स ए पैंतालीस सौ, ठीक है दोस्तों। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम बेस कौन सा यूज़ करने वाले हैं इस सेटअप में। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैं बेस यूज़ करने वाला हूँ वो आहूजा ब्रांड का यूज़ करने वाला हूँ, पी एस सबवूफर सिस्टम, जिसके मॉडल नंबर की बात की जाए तो दोस्तों आपको एस डब्ल्यू एक्स इक्कीस सौ देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये हमारा डुअल स्पीकर वाला बेस है। इसमें दोस्तों दो हमारे स्पीकर्स लगे हुए हैं, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस डुअल बेस के पावर रेटिंग की। तो दोस्तों आपको 2000 वाट आर्म इसमें देखने को मिल जाता है, जो कि इसमें जो एक स्पीकर लगा हुआ है बेस के अंदर वो दोस्तों 1000 वाट का लगा हुआ है। दो हो गए तो दोस्तों हमारे दो, दो हज़ार वाट का एक बेस हो गया, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि बेस इसमें जो लगा हुआ है वो कितने इंचेस का लगा हुआ है। तो दोस्तों इसमें स्पीकर साइज़ 18 इंच का दिया गया है। इसमें दोस्तों 18 इंच का एक हमारा स्पीकर लगा हुआ है। और अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्पीकर के अंदर वॉइस कॉइल कितने इंचेस की यूज़ की गई है इस स्पीकर के अंदर। तो दोस्तों इस बेस के अंदर जो स्पीकर लगा हुआ है उसमें वॉइस कॉइल 5 इंचेस की यूज़ की गई है, वो भी इन एंड आउट में यूज़ की गई है। इन एंड आउट की कॉइल जो होती है वो इतनी जल्दी जलती नहीं है, इसीलिए दोस्तों इसमें एक अच्छी सी कॉइल यूज़ की है आहूजा ब्रांड ने। बाकी आहूजा ब्रांड काफ़ी फेमस ब्रांड है, काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स बनाती है, हर एक चीज़ सामान बेस्ट क्वालिटी का बनाता है। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस डुअल बेस के नॉमिनल एम्पीडेंस की। तो दोस्तों इसका जो एम्पीडेंस है वो दोस्तों फोर ओम दिया गया है, ठीक है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस बेस की प्राइस की। तो दोस्तों इसका प्राइस market में आपको बावन हज़ार रुपये तक में एक बेस मिल जाना चाहिए। तो दोस्तों आपको लेने हैं दो बेस, तो दो बेस का प्राइस market में आपको एक लाख चार हज़ार रुपये पड़ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे तो हो गया बेस। अब बात कर लेते हैं कि हम बेस के लिए Amplifier कौन सी लेने वाले हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे बेस के लिए Amplifier लेने वाले हैं आहूजा ब्रांड की एल एक्स ए छः हज़ार, जो कि छः हज़ार वाट्स की ये हमारी Amplifier है।
और दोस्तों ये हमारे amplifier dual channel power amplifier है। अगर इस Amplifier के पावर आउटपुट की बात की जाए तो दोस्तों ये हमारा Amplifier फोर ओम में 2000 वाट्स आउटपुट निकाल के देता है प्रत्येक चैनल में आरएमएस में, जो कि 6000 वाट्स का ये हमारा Amplifier है। तो दोस्तों आपको कनेक्शंस बता देता हूँ कैसे आपको करने हैं बेस के इस Amplifier से। तो दोस्तों एक जो हमारा बेस है वो फोर ओम का है और 2000 वाट्स का है, और हमारा Amplifier भी फोर ओम पे 2000 वाट्स ही आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों आप लोग एक एक चैनल पे अपना एक एक डुअल बेस चला सकते हैं, इजी तरीके से चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। एंड अब बात कर लेते हैं इस Amplifier की प्राइस की। तो दोस्तों इस Amplifier का प्राइस market में आपको अप्रोक्स साठ हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलता है इसका प्राइस, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने टॉप भी बता दिया है, बेस भी बता दिया है, और दोस्तों टॉप और बेस के लिए Amplifier भी मैंने अब बता दी है। अब बात कर लेते हैं mixer हम कौन सा लेने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे mixer भी हम आहूजा ब्रांड का ही लेने वाले हैं। जिसके मॉडल नंबर की बात की जाए तो दोस्तों आपको ए डी जे तीन सौ देखने को मिल जाता है, जो कि ये हमारा three channel D J mixer है। अगर इस mixer की प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों आपको नौ हज़ार रुपये तक में ये mixer मिल जाना चाहिए, जो कि ए डी जे तीन सौ है, ठीक है। आपको ये आहूजा ब्रांड का mixer मिल जाना चाहिए नौ हज़ार रुपये तक के आसपास, ठीक है। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं crossover की, क्योंकि भाई ने कहा था कि crossover भी होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे crossover भी हम यहाँ पे आहूजा ब्रांड का ही यूज़ करने वाले हैं। जिसके मॉडल नंबर की बात की जाए तो दोस्तों ए सी एक्स दो सौ दो देखने को मिल जाता है, जो कि crossover का मॉडल नंबर है। ये भी काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का आता है आहूजा ब्रांड की तरफ से। अगर इसके प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों आपको ये भी नौ हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलता है crossover, जो कि काफ़ी बेस्ट रहता है। अगर crossover से आप डीजे बजाते हैं या लाइव प्रोग्राम करते हैं, crossover आप लोग ज़रूर लगाया कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे crossover भी हो गया। अब बात कर लेते हैं पार लाइट की। तो दोस्तों भाई ने कहा था कि पाँच पार लाइट होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैं पार लाइट यूज़ करने वाला हूँ, डीजे लाइट, वो दोस्तों स्टान ब्रांड की यूज़ करने वाला हूँ, जो कि एक पार लाइट का प्राइस market में आपको तीन हज़ार से लेके बत्तीस सौ रुपये तक में एक पार लाइट मिल जाना चाहिए। तो दोस्तों आपको पांच पार लाइट्स ले लेनी है। बाकी आपको टोटल भी प्राइस बताऊंगा कि दोस्तों टोटल प्राइस कितना है फुल dj setup का। इससे पहले दोस्तों थोड़ी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर अभी तक हमारे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इससे दोस्तों ये होता है कि हमें मोटिवेशन मिलता है आगे नया वीडियो बनाने के लिए, अच्छा कंटेंट लाने के लिए। आप लोगों के लिए मैं अच्छे अच्छे वीडियोस लाता रहता हूं। और दोस्तों मैंने Facebook पे भी पेज बनाया है, वहां पे भी आप मुझे FOLLOW कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों आने वाला वीडियो आप तक पहले पहुँचे। आगे दोस्तों मैं अपने dj setup के बारे में जानकारी दूंगा। मेरे पास भी एक dj setup है जो कि काफ़ी एम्पलीफायर्स हैं, बेस और टॉप बारह इंचेस के टॉप भी हैं, पंद्रह इंचेस के टॉप भी हैं, आपको उसकी भी जानकारी दूंगा। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।
तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे पारलाइट हो चुकी हैं। अब बात कर लेते हैं स्टेबलाइज़र की। तो दोस्तों यहाँ पे मैं स्टेबलाइज़र यूज़ करने वाला हूँ पाँच के वी का, जो कि आपको दो स्टेबलाइज़र लेने हैं, ठीक है। तभी दोस्तों आपका अच्छा से dj setup चल पाएगा। एक पे आप लोग बेस चलाइएगा एक स्टेबलाइज़र पे, और दोस्तों दूसरे पे आप लोग चार टॉप चलाइएगा, ठीक है। और पारलाइट भी आप लोग उसी पे लगा देना है टॉप वाले स्टेबलाइज़र पे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे स्टेबलाइज़र दो आपको ले लेने हैं। स्टेबलाइज़र की प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों एक market में आपको आठ हज़ार रुपये तक में मिल जाएगा, जो कि आप लोग इलेक्ट्रॉनिक की शॉप से बनवाइएगा। काफ़ी अच्छा बनता है जब आप इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप से बनवाते हैं खुद से अपने आप स्वयं। बाकी दोस्तों बना बनाया जो आता है वो दोस्तों अच्छी क्वालिटी का नहीं होता, जल्दी ख़राब भी जाता है। आप लोग इलेक्ट्रॉनिक की शॉप से बनवाइएगा, आठ हज़ार रुपये तक में मिल जाना चाहिए और बन भी जाना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे फुल जानकारी हो चुकी है dj setup के बारे में। बात कर लेते हैं जनरेटर हम कौन सा यूज़ करने वाले हैं इस फुल dj setup को चलाने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे हम फुल dj setup को चलाने के लिए पंद्रह के वी का जनरेटर यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, काफ़ी अच्छे ब्रांड आते हैं। उषा का भी ले सकते हैं, स्वराज का भी ले सकते हैं, काफ़ी ब्रांड्स आते हैं। मेरे पास तो दोस्तों मेरे पास एक है मार्शल राजकोट और दूसरा है हमारे पास विल्सन राजकोट, जो कि साढ़े सात के वी के मैं यूज़ करता हूँ। आपको इस फुल dj setup को चलाने के लिए पंद्रह के वी का ही जनरेटर यूज़ कीजिएगा। अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों आपको पचहत्तर हज़ार से लेके अस्सी हज़ार रुपये तक में ये जनरेटर मिल जाना चाहिए पंद्रह के वी का। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको फुल dj setup के बारे में जानकारी दे दी है। दोस्तों मैंने आपको फुल जानकारी दे दी है। मैंने यहाँ पे हर एक चीज़ आपको आहूजा ब्रांड के ही बारे में बताया है। अगर आप लोग इस सेटअप को ख़रीदना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग ख़रीद सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। मैंने यहाँ पे केवल जानकारी दी है। अगर आपको dj setup अच्छा लगे तभी आप लोग खरीदिएगा। मैं दोस्तों नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग ये सेटअप खरीद ही लें। आपने कहा था, जैसे कि भाई ने कहा था कि इस पे एक वीडियो बना दीजिए, तो दोस्तों मैंने वीडियो बना दी है, जानकारी भी दे दी है। आप लोगों का मन हो तभी आप लोग इस dj setup को लीजिएगा। बाकी मैंने यहाँ पे केवल आपको जानकारी दी है, बाकी आप लोगों की जैसी इच्छा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे फुल जानकारी दे दी है और आपको बता देता हूँ इस फुल dj setup का प्राइस क्या होगा market में। तो दोस्तों फुल dj setup का प्राइस आपको पाँच लाख के ऊपर ही बैठेगा, ठीक है। पाँच लाख के ऊपर मतलब दस पाँच हज़ार रुपये ऊपर होगा, ज़्यादा नहीं होगा। इतने प्राइस रेंज में आपको इतना फुल dj setup मिल जाना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, टेक केयर, बाय।